ईसने पहली तो किस तरह से बैयांद किया गया है। तो बलबाद को तरह से तुम सब्से पहले समझेश ले यसा महांद आप मतलबust हो विडता है। कि जिसमें नफस रहता है या नफस का महल है किसे फिर नफस अपने आने के तौर पर इस्तेमार करता है तो यहां जो बात शुरू होती है कि में जिमार की वो नफस से शुरू होती है है नफसों करता है तो सबसे dwpa नुभा ओंधृब का जैब जाता है धाया कि जीए आधे सब्से पहले वे पताहिए तो नफस क्योंकि उसे आले के तोर पर इस्तेवाल करता है तो रुखे नफसारी का मुगदा कहना आता है अब नफस के बाद दूसरी जो चीज आती है वो रुखे नफसारी को तो रुखे नफसारी का मुगदा मानते हैं विपपाई से और नफस का महर और आजाब को उन रूह की गुज़गाहे मानी जाती है तो जब गुज़गाहे माने जाती है तो ये बात तस्लीम कर ली जिए बले ही अनाटमी के लिए आप न देख पाए कि इन में कहीं न कहीं कोई इस्पेस मौजूद है जिससे रूह नफसानी गुजर कर जिसम में ताफिल होती है या उन आलाद में ताफिल होती है जो आलाद मुद्रिका कहलाते है या वो आलाद जिनसे आदमी को एहसास होता है तो ये आशा दिमाग की इस खिद्वत का काम अंजाम देता है है कि दिमाग के अंदर जो चीज होती है जो वहां पैदा हुई उसे यह पूरे जिस्म में तप्सीम करती है और खास्तों को भास तक लेकर जाती है जिनके जरीए से फिर इंसान एहसास का काम अंजाम देता है अच्छा दूसरी चीज एक है अतिवा के यहां नर्व एक ही है ल उसे अलग ही मानते हैं कि मॉटर नर्व अलग होती है और सेंसरी नर्व अलग होती है अतिपा ने इसके लिए कुछ दलाय भी दिए कि यह दोनों अलग होती है जोने आशाम से घुजर कर ये पूरे चिसमें जाये कि पूरे चिसमें से जाने का मकस्द क्या है यह यह हवाज जो है वो अपने अफ़ान करने के लिए तयार हुआ है क्योंकि कोई भी कूवत हो वह उपवत जब तक पैल अंजाब नहीं दे सकती जब तक वह रूश से जरूरी था कि पूवत जो आजा के अंदर है या हवाचे मुद्रिका हो या हवाचे हिस्सिया हो उनके अंदर जो पूवत है उस पूवत को पाल करने के लिए जरूरी था कि वहाँ रूह को पहुचाया जाए जिसके लिए अकिपा ने ये बताया कि ये जो आशाब है ये आश आठेक कि मुद्रिक और नंग दिमाग में रूहे बित्तर्वानी दिमाग में रूहे हर्वानी के बत्तवीच हर्ड में विपनाती है लेकि इसकी चीज ज्यान देंगे आप लो के रुह नफसानी बजाते हैं कोई अलग चीज नहीं है बनके वो ही रुहें के जो दिल से दिमाग में जाती ही और दिमाग में जाने के बाद इसमें फिर एक हर्म और नुजिज़ का फेल लगता है कि इसमें होती है जिसके बाद ये रुहें नफसानी में बतद्रीज तब्दीर होती है एक साथ तब्दीर नहीं होती है और ये बतद्रीज तब्दीर होने की जरूरत इसलिए थी कि अतिपा के नजदीर पेले हिश् mr. और फेले हिब्द दोनों की जो दर्जात है वो अलहता है किश्म हिश्म उसके लिए उतनी लतीब रूप की ज़रूरत नहीं है जितनी लतीब रूप की ज़रूरत हिब्द के लिए तो इसलिए जब उसलिए जबुबूर एहमानी उपद्द्व जिमाग से मौकर जिमाग तक गुजरती है या इस सपब ते करती है तो इस सपब में ये पतग drivers लतीब होती चली जाती है और इसकी शपाफियत बढ़ती चली जाती है इसलिए यह जब मौक। दिमान में जाती है तो इसकामे वोत सी है हिब्स का पेर अज्याता में लेसके या कुवच अ हाफ्जा को वाल कर सके तो इसलिए अत्पा ने बताया कि जो दिमान के भुणियात पर यापाइदिकी किरफ जो इलूप का जान होता है वो रूप का जाल है ही सिर्फ इसलिए कि रूह एवानी का गुज़र वहां से इतनी देर तक रहे सके कि उसे दिवाँ हज्ब और नुज़ित का पेर अंजा दे सके तो ये दिवाँ जो है वालाए नफसे जो अपाने नफसाने ये इस्केमाल करता है रूह और तबियत नफस के मातहट काम ड़ती है ती देखे ये जाल जैना जरूरी है कि यहाँ दिमाँ में बागे सब्सक्राइब तबियत का पेर अलेग लेकिन यहाँ दिमाँ में तबियत और ये रूह दोनों मातहट हैं नफस के तो बुनियादी जो खराबी दिमाँ में आती है वो नफस की होती है या यू कही है आपके साली तोर पर रूह या तरत्वियत अगर कुछ खराब होती है तो उससे नफस के अवाल में खराबी आती है तो ये इसलिए मातहट के तोर पर काम ड़ती है तो लूसे ये नफस疑घ, नफस नाचंगा है सोने के होलत में नफसचा के थी अवाज़त work करता है और जागने के होलत인가 आपके नफस्साने का इजार दिमाग सूरे नफसाने का मिजाज भी उतवियर होता है और इसके बाद फिरापान में खराबी पैदा होना शुरू होती है देखें यहाँ एक शीर यह जानना को बहुत ज़रूरी है कि अकिपाई शीर को मुसल्माद में से मानते हैं कि हवाज का महाफित जो है वो नफस है और शीर यह सोते हुए एक जान में नफस उन्ही आलाच के वो पेर अंजाब दिलाता है और अगर यह तालुक पत्म हो जाए कि इंसान जब सो रहा होगा नफस इन आलाच की हिफाज़त ना करे तो फिर जागते हुए आलच में आप इसका इस्तेवाल भी नहीं कर सकते देखिए यहां इसी जब आपको पताना जाओंगा कि जैसे आंग है आंग में आतरे शोते हुए इंसान के आप आप ओपिन कर दें तो वह देखता नहीं है जब कि वह सारी चीज़े जो रिसेक्टर पोटो रिसेक्टर उसमें है वो फोटो रिसेक्टर के उपर नाएक भी जाती है और वह इस्तुमुलेटर की होते होंगे तो फिर भी देख नहीं पाता है तो बालाग यह ना देख सोटे हुए में अपाल के सेस्पेंशन का मैटर अभी इस के लिए तो यहां तिक यहन कैते हैं बाई दो है नफसाणी यह अपने महिसे और इंशान तो तब तक यही मार लेने में क्या पुराई है कि यहां से चली जाती है यह जिसे तिब्बाई कहते हैं कि अंदर ने बदन चले जाते हैं तो इस बात को मार लेने में बुझा है जब तक कोई ऐसी थियोरी आएगे जो इसे पुरी तरह से कि एक्सृले कर सकती हुए है तो बहर सतो दिमां दिमांगे उजवे या एक उजवे था उनgeschraoss और उसके तरकीव में कुछ मुवरत आहा ह voc मुपताई मुपताफिय। तो भूंगे शामिल है वह क्या का हो सकते हैं तो वह रूख व्य मुठ ने दिमार और बिर सानली के रू Hell this is a सकते में उसकते हैं सब्सक्राइब कि यह बसे कि तर्कीब से बनाएं तो दिमाग के कायरे के करब जो रूप का जा रिये मैं आपको पहले बता दिया वो इसलिए कि यह मुकदम निमाग से होते हुए मौकद निमाग तक जाती है इससे रूपा बतद्रीश हो जाता है वो इसकाइब हो जाती है नेक्स बाइब तो अब जहिते मैं आपके बता रहा है तांकि यह दो है है वाजी जो जाती है दिमाग में इसमें हर्म नूज्थ का और लगना होता है और वह कोन गंजान देगी दिमाग की पुवत हार्जमाग इसलिए यह भाजिए आपकं यह बाजिवाज्वात है एक जब भी दिमाग के पुबत आजमा में कोई खराबी आती है तो उससे रूह रफसानी की शबावियत में या उसकी जो नुजिख है उसमें कुछ ना कुछ खराबी रह जाती है तो वो रूह रफसानी की पूरी पुक्ता नहीं कर पाता है तो इसलिए रुए रफसानी अपने अपाल पुरी पहरे से अंजाम नहीं दे पाती है तो एक बात तु यह हो जाती है कि uros नफसानी अपने तरा हर्म खिराती है तो रुए रफसानी की जो नूज Flgrass है वो नूज़ नामुकमल रहने की वजह से रुह द्चाने अपने तमाम अपाल वैशे अंजाम नहीं देंगाती करना ख्राब मत धिक Τू कंबोल करता है और जब हजब नमकमल होता है तो बाद गजागे बाद अज़जा फुजलाद में तब्दील हो जाते हैं तो इस तरह से इसका मिजाद बदल जाता है उमिलाद कदलने के वज़ा से रुजजा फुजा नहीं दे पाती है साथ आत्मा के खरादी से फुजलाद का इस दमाद भी शुरू होता है इस तरह दिमाग के अमराज मादभी में जहां तूसरे बद्नी असबाब शामिल होते हैं वही दिमाग के पुवत हादमा का किरदार दिमाग के अमराज में मुकविय दिमाग दिवाग देने का एक बड़ा मकसर यह भी होता है कि पुवत हादमा को दिमाग की इसलागी करूगा जब उसकी इसला हो जाएगी तो उससे ना सिर्फ वुजू का मिज़ाज इतलार पर आयेगा बनके वो फुजलात जो दिमाग मे पैदा हो रहे हैं उनकी पैदायश कम हो जाएगी और तबीयत तबीय होकर के मुम्किन है कि फुजलात को फिर वो दफ़ा करने पर पादिर हो जाएगी अच्छा जिमागी साथ साथ तोर उसके मुताजिकात का अगर बगवर जायदा ने आप तो यह वाज जाज होती है कि अमराज का तालुब तीनों किस्म के अमराज से यह वाज आपको बताई रहाता है कि इसमें सुए मिजाज इसलिए होंगे कि यह आजाय मुप्रदा से बना है अबराज तर्कीव इस वजा से होंगे कि यह एक उर्जव मुरक्व है और कपतों के इस्तासाल तो हो ही सकता है और क्को ह tabs मुझा सोफरे व्याज प्रूंगे और क का और कि और अमाशाक के साथ भूखता है यह वो तवां के उतूरे हैं के जहाँ दिमॉब खेंडाज के जुने होगा और उसका टार्ल कि इस हिस्शे से हो सकता है को जब आच एक सबस्वार और दिमाग किस चीज के साथ इस मर्ज का तादूक है क्योंकि जो प्रिंस्पन या जो उसूर इलाज जोहरे दिमाग के लिए है वो उसूर इलाज बतूने दिमाग के लिए नहीं होगा वो उसूर इलाज उनुके दिमाग के लिए नहीं होगा तो इसलिए ये ज़रूरी हो जाता है कि आप इलाज से पहले ये इस बात का तायून किया जाए कि मर्ज का तादलुक किस चीज़ के साथ दिवाब के जोहर के साथ है